सभी को जै भीम नवो बुद्धा है अभी बहुत अच्छा कॉंसेप्ट कुरील साहब ने बताया समर संग के बारे में समर संग क्या है बहुत अच्छी तरह से समर संग की व्याख्य की है तो बाकी तो और कुछ इतना रह नहीं जाता है जो बताने के लिए मैं तो बस एक-दो निवेदन ही करूँगा सभी साथियों से यह जो वीदा पीपल समर संग का कॉंसेप्ट है किवल यही हम सब को बचा सकता है आने वाली पीडी हम खुद और हमारी आने वाली नशले बच सकती है यदि हम इखटा होंगे और बहुत सारे साथी कहते हैं कि इखटा होकर क्या करेंगे इखटा होने का क्या प्लान है क्या उदेश्य है किसलिए इखटा हो रहे हैं तो इस समझने की जरूरत सिर्फ यह है कि जैसे की बुद्ध के समय से पहले या बुद्ध के समय में जो संग के रूप में हम सब इखटा रहते थे तो उसी रूप में ही हमें सब को इखटा होना है और इखटे यदि हम होंगे जिस तरह से अने को प्रकार के उधारन दिये जाते हैं कहानिया के द्वारा बताया जाता है कि जो इखटा रहते हैं जो संग में रहते हैं उनका कुछ भी नहीं बिगड़ता बहुत सारे उधारन दिये जाते हैं पक्षियों के पसुओं के जंतू पेड़ों के जो जुंड में रहते हैं उनका हमें सीखने की समझने की आवश्यक्ता है तो उसी को लेकर इसी कॉंसेप्ट को इसी अब्धारणा को लेकर ये समर्संग का गठन किया गया है समर्संग जैसा कि अभी कुरिल साब ने बताया है कि समर्संग में का कोई नेता नहीं है कोई इसका करता-धरता कोई अग्वा कोई संस्थापक या अध्यक्षी या संचालक या निर्माता कोई भी नहीं है ये हम सब का संण है जो भी S.C.S.T. O.B.C. समाज में से आता है वो इस संग का सदस्य है जन्मजात सदस्य है और इस सदस्ता के लिए उसको कोई कहीं कोई एंट्री नहीं होती है, कोई चंदा नहीं, कोई सुल्क नहीं, जन्मजात सदस्य होते हैं बस यहां दो परकार के सदस्य होते हैं, एक सक्रिय और एक निश्क्रिय हम यहां पर जो जितने लोग जुड़े हुए हैं अभी इस समय दोसों दो लोग इस समय जुड़े हुए है तो ये सक्रिय सदस्य है बाकी जो लोग है जो अभी नहीं जुड़ पा रहे हैं तो समणी ही तो जो काम करते हैं, जो समाज के लिए काम करते हैं, जो संग के लिए काम करते हैं, वे सक्रिय सदस्य होते हैं इसी परकार से इस संग में कोई चंदा नहीं लिया जाता, कोई सदस्ता, कोई सुल्क किसी परकार का नहीं लिया जाता है एक नियम और भी संग का बनाया हुआ है कि संग कभी सक्रिय राजनीती में नहीं जाएगा समर्संग में जातिवाद या उचनीच या किसी परकार का भेदभाव को भी कोई इस्थान नहीं है समर संग में के निर्णे जो संग के द्वारा जो सार्वजनिक सहमती से होते हैं वही निर्णे सभी को मानने होते हैं और ये निर्णे एक प्रकार से जो शक्रिय सदस्य हैं जो संग के लिए काम करने हैं दिन रात काम करने हैं ऐसे सक्रिय शदस्यों को यहां पर एक प्रमोशन होता है इस पोक का इस पोक बना दिया जाता है और उन इस पोक को का एक हाउस लगता है पहले महीने में दो बार लगता था अब मार्च से हर महीने में एक बार एक हाउस लगेगा सदन लगा कि लगता है वो लगे करेगा तो सारे जो निर्णे और जो नियम या संघ के लिए जो कारिय शेली बनती है, वो उसी संघ में सब की सेहमती से बहूमत से उसके लिए निर्णे लिया जाता है और वो संघ में एपलाई किया जाता है। समर संग में आप कोई जिस तरह से की बताया कि कोई चंदा कोई शुल्क पिया सदस्ता नहीं लिजाती है पैसे का कोई काम नहीं है तो इसी प्रकार से जब सदस्यों को अपना खर्चा करने की भी परंपरा समर संग में है समर संग में कोई मिटिंग होती है फिजिकल मिटिंग में ही जो हमारा एक शनिवार का दिन होता है सन्निपात का दिन होता है जो बुद्ध के शमय में होता था जो शनिवार को तो सनिवार को हम हर सनिवार को समढ़ लोगों से मिलना जुलना इखटा होने की एक ये परंपरा है जो कुरानी परंपरा है इसको अनिवारे किया गया है और हम सब को हर शनिवार को अवश्य रूप से अपने लोगों से मिलना इखटा होना और मिलना अनिवारे हैं समध संग में मंच माला या कोई वी आईपी कल्चर भी नहीं है वी आईपी कल्चर नहीं होती है सबसमान होते हैं, मिटिंगों में गोल घेरा बना कर बैठते हैं और किसी भी प्रकार का कोई अति थी, मुख्य अति थी, इन चीजों का कोई इस्थान नहीं है और समढ संग ही अभी जैसे की संग के बारे में इस तरह से बात होती है जो वमणों का एक संग है, जो सो साल से पिछली सो साल से चला आ रहा है और तो वो जो हम असली संग ही है, वो हम ही है हम समढ लोग ही जो सबसे पुराने और सबसे पुराना जो संग है वो हमारा समढ संग ही है, समढ का मतलब समढ एक तरह से प्राकिर्तिक समण का मतलब प्राकिर्टिक है Natural संग जो है वो हमारा यह समण संग ही है है समण संग की आवश्यक्ता अभी कुरिल साब ने बताई क्यों आवश्यक्ता मह्सूस की गई क्योंकplease similar हमारे अधिकार जा रह해 हम बटे हुए हैं जातियों में संगठनों में बटे हुए हैं तो इस कारण से जो दुस्मन है हमारा उसको पता है कि हम सब टुकडों में बटे हुए हैं तो हमारा यदि वो अहित करते हैं तो हम कोई किसी परकार से संगठित नहीं हो पा रहे हैं तो उसी का फायदा उठा कर वो हमारा अहित लगातार किये ज साथ आ जाएं हम एक साथ इखटा हो जाएं और इखटा हो जाएंगे तो सारे काम फिर अपने आप होते रहेंगे किसी भी परकार की फिर कुछ करने की भी जरुरत हमें नहीं पढ़ेगी क्योंकि जहां पर संख्या बल होता है जिस तरह से कि रोजाना इस में बताये भी जाता है कि जो सम्वीधान है बावास आपध है तो यह समण संग गुद्दsk से पहले चलता था जिसे हमारे पुर्खों नहीं चलाया था सभी प्रकार के जो निर्णे और फैसले हैं वो संग के द्वारा ही किये जाते हैं संग के द्वारा ही चक्रवरती समराट महान अशोक ने भी सुरनिम सासन चलाया था जो अपने शाशन के दोगरान जिरों महा भारत बनाया था उसके बाद जब से ये बमण लोग भारत में आए उसके बाद से ही हम जो समता में रहने वाले लोग थे समणी लोग थे तो समण सब्द को संस्कृत विक्रत करके ही जो है इन्होंने कालपनिक किस्सों के जरिये और जो कालपनिक कहानिया गड़क है और हम लोगों को हमारी जो संस्कृती थी समण संस्कृति उसको बिलकुल पूरी तरह से विलुक्त करने का कारे किया और इसमें हम फस्ते चले गए तो आज कुछ बुद्धी जीवी साथियों ने उसी समण संग को जो वो संस्कृति जो समण संस्कृति थी उसी को जहाण पोचकर आज हम सब के सामने लाए हैं और जैसे कि बुद्ध ने भी बार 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 संग की संग में जाने को कहा है कि शंगम स्ररणम गच्छामी और बावा साहब ने भी इसी को अपनाते हुए संग की बातों को ही अपनाते हुए जो भारत का सम्विधान दिया है उसमें भी भारत एक गड़ राज्य शंग की ही इस्थापना की है तो समण संग हमारे देश का सबसे पुराना संग है और हम केवल हम ही संग ही है और संग में वास्तविक संग की जो परिकल्पना है वो लोगों के लिए लोगों के द्वारा ही संचालित होती है जैसे क समण संग के नियम है कि इसका कोई करता धरता आगवा नहीं होता है तो इसलिए नहीं होता है क्योंकि लोगों के लिए लोगों के द्वारा संचालित होने वाली व्यवस्ता का नाम ही संग है तो संग में कोई पदादीकारी नहीं होता है कोई परची या चंदा नहीं लिया जाता है तो आज जो वरत्मान परिवेश है आज के वरत्मान परिवेश में अत्यन तावश्चक हो गया है कि भगवान बुद्ध के द्वारा जो दिखाया गया रास्ता था हमें करुणा सील प्रग्या का जो मार्ग था उसको इन वम्रों ने ही विक्रत करके दोचक में धखे पर लगा कर जो हमें भारत का गौरवसाली सम्विधान दिया था आज उसी सम्विधान को भी विकरत करने की कोशिस की जा रही है और कोशिस किया की जा रही है कुछ हद तक विकरत कर दिया गया है तो इसलिए हम सब को अपनी अश्मिता और अस्तित्व बचाने के लिए अपन ही जरूरी है तो बस मैं इतना ही कहना चाहूंगा कि इस जोडने और जुडने के कार्य में बहुत ही तेजी की आउशकता है और हम जुडते चले जाएं जोडते चले जाएं और जितनी जल्दी हम जोड़ेंगे उतनी जल्दी ही हम जीतेंगे बहुत सारे लोग रुज़ाना मिटिंग में आते हैं तो कई प्रकार के प्रश्ण करते हैं तो मैंने जो अभी तक नोट किया है अभी तक यह नोट किया है कि जो जिस field से होता है वो अपनी बात करता है यदि कोई सिक्षा विदाता है तो उसकी कोई यदि बिजनेस में है तो उसकी धारणा ये रहती है कि यदि लोगों की आर्थिक इस्तिति ठीक नहीं होगी तो नहीं ही जुड़ सकते और तो इसी प्रकार से जो भी जिस फिल्ड में है कोई यदि जाती वी हिंद साधियों की बात करता है उस पर काम कर रहा है तो उसकी लोगों से यही मैं निवेदन करता हूँ अक्सर उनको यही कहता हूँ कि हमें सबसे पहले इखटा हो जाएं तो हम सब काम कर लेंगे हम बुद्धिष्ट भी बन जाएंगे हम जाती विहीं हम कर लेंगे यदि हम इखटे हो जाएं तो जैसे कि बार बार इखटे उधारन भी दिया जाता है कि दो अप्रेल डो जारठा रहेगा तो एक दिन के लिए कुछ घंटों के लिए हम सब इखटा हुए थे और एक साथ आये थे तो हमारा एक अधिकार बच गया तो इसी प्रका इसनी जल्दी खटा हो जाएंगे उतनी जल्दी जीत जाएंगे बस मैं इतना ही कहना चाहता हूँ जैवहिम नमो बुद्धाय आप सभी से ये निविदन हैं कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़ प्रफिरी है। आप अपने Facebook पे, अपने पेज़ पे, अपने टूटर पे या अपने हनल पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं, आप YouTube पर चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं, इसके लिए एजाज़त लेने की या waits लेने की बिलकल भी जरूरत नहीं है, आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं, वो भगवान बुद्ध का है, या महापुर्सों का है उन्ही की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे क्या हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है, धन्यवाद तं सरीनम घच्छा मी फो धन्यवाद सेनं घच्छा मी तं तं सरीनम घच्छा मी तं मं सेनं घच्छा मी संगं सरनं गच्छामी तू थियंपी बुद्धं सरनं गच्छामी तू थियंपी बुद्धं सरनं गच्छामी दूतियं पी धम्मं मर्सर्णु गच्छानू दूतियं पी धम्मं सर्णं गच्छानी दूतियं पी सर्णु गच्छानू दूतियं पी सर्णं सर्णं गच्छानी ततियं पी बुद्धम सर्मं गच्छाम। ततियं पी संदम सर्मं गच्छाम।